अलो एवरीवन कैसे हैं आप सब लोग आज की वीडियो में बात करेंगे मारूती 800 की इसमें अल्मॉस्ट टू लैक्स की और जिस भाई की कार है उसका में इस्टाग्राम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा आप भाई को फोलो कर ले और अगर कार्स रिलेटेट कोई कोशन है तो भाई से पूछ सकते हैं तो प्लीज वीडियो लाज तक देगे और मेरा चैनल जल्दी से कराया है यह इसका वाकराउंड वीडियो है आप इसका एकस्टे इरेल से लुक चेक कर सकते हैं यह गाड़ी कंप्लीट इंटेरियर और एकस्टेरियल दोनों से मोडिफाई है और इसमें आंस में और मॉस्त 2 लेक्स की अक्सेसरीज और मोडिफिकेशन्स की कोस्ट जो है आ कि मारुति में इतने बड़े alloy wheels नहीं आते थे company 12 inches के stock steel rims देती थी पर भाई ने इन अपग्रेड कराके और size upsize कराके 18 inches के alloys इसमें install कराए हैं जिनको लगवाने के लिए भाई ने spacer का use किया है जिसमें hub alto की use की गई है hub size जो है वो alto का है और 2 inch के इसमें spacer से अब देख सकते हैं side से इसका look और इन aloys को fit कराने के लिए थोड़ा थोड़ा इसकी जो front fender के edges हैं उनको भी curve किया गया है cut करके और bumper को भी थोड़ा cut किया गया है यह इसका interior look आप देख सकते हैं इसके panels इसके steering पे और इसके seat covers पे same 10 color का interior क्या गया है काफी premium look दे रहा है जो car को इसका system भी बहुत heavy है अब मैं आपको costing की बताता हूँ तो इसके seat covers और इसके interior यानि की door panels वगेरा पे और अंदर जितना भी interior का काम हुआ है उसमें almost 9000 का expense आया है और जो इसके alloys हैं यह interior देखिए पहले जो इसके alloys है वो 62,000 के हैं जिसमें alloys new है आपके और tire second hand है जो थोड़े used condition में थे बट अच्छी condition में थे इसमें armrest लगा हुआ है armrest का आपको rate पता है 5000 से लेके 1500 तक 2000 तक आपको अच्छी quality का हर car का available हो जाता है rear door से कुछ ऐसा लुकाता है car का और इसमें काफी अच्छा music system यूज़ किया गया है यह देखिए इसमें double coil woofer है pioneer के दो woofers हैं च्छे जेबियल के speakers यूज़ हैं एक front में touch player है जिसमें आप वीडियो प्ले कर सकते हैं और एक जेबियल का simple stereo है single din बाहर से bonnet पे एक यह fancy समोस्टाइस टाइप का ornament भी लगा हुआ है जो अच्छा look देता है car को बहुत front head lights with projector है और angel light DRL के साथ है ऐसा kitchen का look है और यह इसकी light bar लगी हुए bumper पे एक almost two feet की काफी अच्छा light का response है इसका इसमें DRL और fog lamp भी है जो bumper की lower grill पे है आपको भी दिखाएंगे जला के उनको भी काफी अच्छा look देते हैं वो भी और road पे अपनी presence दिखाते हैं fog वगरा में चलने में एंबर कलर और white color दोनों में जलते हैं यह देखिए ऐसा कुछ इसका look आता है कार में च्छोटी मोटी और भी कई चीज़े हैं जैसे की door visor लगे हुए है नंबर प्लेट भी fancy है इसका चलान है जैसा कि सब कोई पता है पर यह उस time की कार है जब शायद high security नंबर प्लेट्स नहीं आती थी तो इसके चलान का तो कोई reason नहीं है को मतलब नहीं है इसका चलान होने का कि सिंपल फॉंट में लिखा हुआ वैसे तो नंबर कि यह इसकी lighting का काम है यह भाई है करन भाई जिसकी कार है बहुत अच्छी बनाई है भाई ने आप इंस्टाग्राम पर फॉलो करें भाई को कोई queries होतों नंसे पूछ सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से reply करेंगे आपका भाई इसको मनाली शिमला हर जगे लेके गए हैं लोग कहते हैं पाड़ों पर जाके गाड़ी की मतलब मारती 800 इतने अलो इसके साथ नहीं जा सकती बाई ने सब को चुप कर दिया है और इसमें मिनी ट्रोली लगा के भाई कहीं पर दर्शन करने भी गए थे बाई गरू जी होगे हैं और जो इसके सिस्टम की कोस्टिंग में आपको बतानी बूल गया वो अल्मोस 55,000 है 55,000 क्या सिस्टम है इसमें जिसमें दो एंप हैं एक मोनो और एक फोर चैनल एंप तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो मेरा चैनल जरू सब्सक्राइब करें और वीडियो लाइक करना और शेयर करना ना भूले और भाई को भी इंस्टाग्राम पर फोलो करें